Hello everyone, welcome back to my channel. So I hope कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और आप अपने एग्जाम की प्रिपरेशन भी बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। तो आज की जो हमारी न्यू वीडियो है, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे फिजियोलॉजी ऑफ balanoglossus. इससे पहले हम लोगों ने anatomy, morphology, habit and habitat सब कुछ बहुत ही ज़्यादा हलवा क्लियर कर लिया है balanoglossus से related. This is our last video from unit 1 of BSc 5th semester zoology. Okay, तो ये लास्ट वीडियो है, इसके बाद हम लोग Unit 2 की तरफ बढ़ेंगे। और हाँ, आज या फिर आई थिंक कल में हम आप लोगों को इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी बताने वाले हैं, तो उस वीडियो को आप लोग को बिल्कुल नहीं छोड़ना है, वो वीडियो आपको ज़रूर से ज़रूर देखनी है। एंड ये आप लोगों को सुनिश्चित करना है कि क्या हमने जितने क्वेश्चंस आपको दिए हैं आपके पास उनके नोट्स ऑलरेडी हैं या फिर नहीं है। अगर नहीं है तो उन्हें बनाना है और अच्छे से अपने एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन करनी है। ओके, बहुत सारे अनदर वीडियोस भी हमने BSc 5th semester से बॉटनी एंड जूलॉजी के लिए अपलोड किया है, तो अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो एक बार चैनल को विजिट करिए, आपको काफ़ी सारी वीडियोस मिल जाएंगी जो आपके एग्जामिनेशन को हलवा क्लियर करने में आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगी। ठीक है, बहुत जल्दी जल्दी इस वजह से बोल रहे हैं क्योंकि I don't want to waste a single second of yours. Okay, चलिए आ, हम balanoglossus की फिजियोलॉजी के बारे में पढ़ें तो फिजियोलॉजी में आप बहुत सारे कैरेक्टरिस्टिक देखते हो, जैसे कि आपके रेस्पिरेशन हो गया, आपका लोकोमोशन हो गया, आप डाइजेशन देखोगे, आप ब्लड वैस्कुलर सिस्टम देखोगे, आप एक्सक्रीशन देखोगे। देयर आर लाइक न्यूमरस आपके फिजियोलॉजिकल कैरेक्टरिस्टिक हैं जो कि एक इंडिविजुअल, भले वो हमारे एनिमल का इंडिविजुअल हो, लाइक एनिमल में हम ये कहना चाह रहे हैं कि वो छोटे से छोटा एनिमल हो या बड़े से बड़ा एनिमल हो, हर एनिमल में फिजियोलॉजिकल कैरेक्टरिस्टिक दिखाए जाते हैं। अब अगर हम balanoglossus की फिजियोलॉजिकल कैरेक्टरिस्टिक की बात करें तो हम सबसे पहले ये जानना चाहेंगे कि balanoglossus चलता कैसे है, क्योंकि हमने आपको बताया है कि इसकी बॉडी है वॉर्म लाइक, किसके लाइक, क्रीमी लाइक। अब ये चलती कैसे हैं, ठीक है, अब ये मेल एंड फीमेल दोनों हो सकते हैं। तो इनकी ओवरऑल बॉडी की अगर हम बात करें तो इनकी ओवरऑल बॉडी जो है, एक minute, I want to clear this again, like revise it. ठीक है, देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें तो इनकी बॉडी तीन डिस्टेंट रीजन में क्या होती है, डिस्टिंग्विश होती है। पहली होती है proboscis, the second one is collar and the third one is trunk. ठीक है, this is your trunk and यहाँ पर आपके कुछ गिल स्लिट्स वगैरह होते हैं। ठीक है, यहाँ पर आप, सॉरी गिल स्लिट नहीं, जेनाइटल, ठीक है, ये जेनाइटल एरिया होता है। एंड उसके बाद यहाँ पर आप हिपैटिक एरिया देखते हो and this is the anus. ठीक है, तो ये हम प्रोबोसिस देखते हैं, ये कॉलर देखते हैं and this one is the, आप इसको बोल सकते हो एब्डोमेन भी बोल सकते हो, लेकिन हम यहाँ पर ट्रंक बोलेंगे। ठीक है, समझ गए। अच्छा, जब हम इनके लोकोमोशन की बात करते हैं तो इनकी ओवरऑल बॉडी, ठीक है, जब इनमें गति होती है, लोकोमोशन मतलब क्या होता है कि मोशन करना, क्या करना भाई, मोशन करना, और मोशन मतलब क्या होता है, गति होना। और जब भी किसी चीज़ में गति होती है तो उसकी जो आ, आपकी जगह होती है, जो प्लेस होता है, वो एक जगह से क्या होता है, दूसरी जगह तक चले जाते हैं। तो लोकोमोशन इज ऑल अबाउट चलना। ठीक है, आप जैसे चल रहे हो तो आपको वॉकिंग बोला जाएगा, इनमें क्या होगा, लोकोमोशन ही बोला जाएगा। ये कैसे एक जगह से दूसरी जगह तक जा रहे हैं, जैसे हमने आपको बताया था कि ये बरो बना करके भी रहते हैं, तो बिल कैसे बना रहे हैं भाई, बिल बनाने के लिए तो चलना पड़ेगा ना, तभी तो बिल बनेगा। कैसे चल रहे हैं, तो अगर हम आपको बताएं तो यहाँ पर आप देखते हो कि ओवरऑल बॉडी जो होती है हमारे balanoglossus की वो कवर होती है सीलिया से, ठीक है। काफ़ी सारे इनकी ओवरऑल बॉडी पे आप देखते हो, लाइक एक, एक ग्रेटर पार्ट में आप देखते हो कि balanoglossus की बॉडी पे सीलिया प्रेजेंट होता है। एंड दीज सीलिया जो होते हैं ये हेल्प करते हैं लोकोमोशन के लिए। ये जो सीलिया होते हैं ये बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं लोकोमोशन के लिए। Along with the cilia, cilia खुद कुछ नहीं करेगा, सीलिया खुद कुछ भी नहीं करेगा। लाइक टेकिंग एन एग्जाम्पल कि अगर आपके पास गाड़ी है और उसमें चक्के ना हो तो क्या आप गाड़ी को बस आगे पीछे ढकेल के चला लोगे? नहीं, चक्के होना ज़रूरी है। वैसे ही हमारे balanoglossus में सिर्फ सीलिया का ही वो नहीं है, मतलब रोल नहीं है। जब तक उनकी बॉडी खुद मूव नहीं करेगी, cilia is like a useless tyre, ठीक है, कुछ भी यूज़ नहीं है उसका। जब तक आप उसमें बैठ करके, किसी भी गाड़ी पे बैठ करके आप उसे कंट्रोल नहीं करोगे, आपके गियर अप करने से, डाउन करने से अगर कुछ आप नहीं करोगे तो गाड़ी आगे नहीं चलेगी। वैसे ही जो हमारे balanoglossus होते हैं, जब तक कि ये अपने प्रोबोसिस वाला पार्ट, लाइक ओवरऑल बॉडी की अगर बात करें, इनका ट्रंक वाला पार्ट भी इंक्लूड कर लें, तो इनमें होता है कॉन्ट्रैक्शन, ठीक है। जब तक इनकी बॉडी कॉन्ट्रैक्शन, रिलैक्सेशन ये चीज़ें नहीं करेंगे तब तक कि इनमें लोकोमोशन नहीं होगा। Like taking an example of any toothpaste, okay, like आपने उसका ट्यूब देखा है तो उस टूथपेस्ट में से ट्यूब जो होता है वो देखिए, ये हमारा टूथपेस्ट का ट्यूब हो गया, ठीक है, ये हो गया टूथपेस्ट का ट्यूब। अब इसमें से ये जो आपका टूथपेस्ट है वो बाहर कब निकलता है? जब आप इसे चिपकाते हो, ठीक है, जब चिपकाते क्या हो मतलब पिचकाते हो, <laughs> ठीक है। अब कई लोगों को पिचकाना नहीं समझ में आएगा, कुछ लोगों को समझ में आ जाएगा। तो पिचकाना जो है कि इस, इस वाले एरिया को आप क्या करते हो, ऐसे कर देते हो, ठीक है, ये पिचका दिया आपने तो ये एरिया ऐसे हो जाता है। और जैसे ही आप इसे पिचकाते हो, जैसे ही इसे आप पिचकाते हो तो आप क्या देखते हो, लाइक वेट, ये वाला पार्ट आप हटा दो, ठीक है, ये हटा दो और इधर का भी पार्ट हटा दो, ठीक। तो आपने इसको पिचकाया, जैसे ही पिचकाया जो बाहर ये आपके जितने भी टूथपेस्ट वगैरह होंगे वो बाहर निकल आएगा। सेम प्रोसेस हमारे balanoglossus में होती है, वो भी अपने बॉडी को पिचकाती है, फिर रिलैक्स करती है, फिर पिचकाती है, रिलैक्स करती है, मतलब कॉन्ट्रैक्ट कर रही है, रिलैक्स कर रही है। और कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन के साथ ही साथ जैसे कि हमारे पास टायर होते हैं चलने के लिए, वैसे ही उनके पास सीलिया होते हैं। क्या होते हैं उनके पास? उनके पास उनकी बॉडी में सीलिया होते हैं। ये सीलिया जैसे ही उनकी बॉडी ऐसे पिचकती है, वो क्या करते हैं, आगे बढ़ते हैं with the help of the cilia. तो विदाउट मतलब खुद की इच्छा ना हो चलने की, तो सीलिया ऐसे ही थोड़ी है यार कि balanoglossus लेटा हुआ है और सीलिया प्रेजेंट है और सीलिया एकदम चली जा रही है, चली जा रही है, तो बेचारे को तो रेस्ट करने का टाइम नहीं मिलेगा। तो जब तक कि balanoglossus खुद नहीं चाहेगा, जब तक कि वो खुद कॉन्ट्रैक्ट एंड रिलैक्स, रिलैक्सेट अपनी बॉडी को नहीं करेगा, तब तक वो लोकोमोट नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो only cilia is not responsible for the locomotion. Along with the cilia हम देखते हैं कि जितने भी इनमें प्रोबोसिस हो गया, ट्रंक वाला एरिया हो गया, उसमें कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन, पेरिस्टालिसिस की भी मूवमेंट हम इसे कहते हैं। जो हमने आपको टूथपेस्ट वाला एग्जांपल दिया वो एक्चुअली में पेरिस्टालिसिस है, ठीक है। लाइक आपने एक बार टूथपेस्ट को बाहर निकाल दिया तो फिर आप उसे जैसे ही, जो आपका टूथपेस्ट का, आ, क्या कहते हैं उसको, डिब्बा होगा या जो भी होगा वो उसमें दोबारा से तो टूथपेस्ट नहीं जाएगा, नहीं जाएगा ना, वो तो बाहर निकल चुका। वैसे ही सेम प्रोसेस पेरिस्टालिसिस की होती है कि कॉन्ट्रैक्ट किया तो आगे बढ़ गए, लेकिन रिलैक्स करने पे हम पीछे नहीं जा रहे हैं, ठीक है। ये चीज़ आपको समझ में आनी चाहिए। इनका जो मूवमेंट होता है with the help of cilia होता है, जो कि इनके greater part of the body पे पाया जाता है। इनमें सीलियरी, ठीक है, सीलियरी एक्शन होता है। हाउएवर ये सीलियरी एक्शन पेरिस्टालिसिस कॉन्ट्रैक्शन, जो प्रोबोसिस का पेरिस्टालिसिस कॉन्ट्रैक्शन होता है, आगे बढ़ने की जो कोशिश होती है उसके द्वारा ये क्या होता है, एक्शन लिया जाता है सीलिया का। सीलिया खुद नहीं, अ, चलने लगेगा जब तक balanoglossus नहीं चाहेगा, जब तक वो आगे बढ़ने की कोशिश नहीं करेगा तब तक सीलिया कुछ नहीं कर सकता है। This is added by peristalsis contraction of the trunk also. तो ट्रंक का भी भाई थोड़ा बहुत सहारा होना चाहिए, लाइक इनकी बॉडी ही हमने बताया कि पहले प्रोबोसिस फिर कॉलर फिर ट्रंक, तो आगे सिर्फ प्रोबोसिस लेकर के चले उतनी बड़ी बॉडी को, ये सही भी नहीं है और ये सही तरीका भी नहीं है। इसीलिए ट्रंक पीछे से भी स्टार्ट रहता है और प्रोबोसिस आगे से स्टार्ट रहता है। That's why क्या होते हैं, ये एक जगह से दूसरे जगह तक चले जाते हैं। तो that's all about your locomotion. If so if you talk about the digestion, तो डाइजेशन इनमें क्या होता है कि कंप्लीट होता है, ठीक है। इनमें डाइजेशन जो है वो कंप्लीट होता है एंड स्ट्रेट ट्यूब में एक तरीके से बना होता है जो कि माउथ से लेकर के एनस तक आपको दिखाई देगा, ठीक है। अच्छा, हमें बताया कि इनकी बॉडी भी कुछ इसी तरीके से है, लाइक, अ, वेट, कुछ इस तरीके से है, ठीक है। तो इनमें जो इनका एलिमेंट्री कैनाल है वो भी माउथ से स्टार्ट होगा और बाद में चला जाएगा एनस तक, लाइक this one अगर हम बात करें तो ये चला जाएगा एनस तक। तो देयर इज अ एरिया जहाँ पर आप प्रोबोसिस देखोगे, फिर कॉलर देखोगे and this whole part is the trunk, ठीक है। So this is basically the proboscis, ठीक है, this is basically the proboscis and this part is the collar, okay, this part is the collar and this whole part is the trunk. What I am saying is कि जैसे आपको ये कंफ्यूजन होगा कि प्रोबोसिस में ही माउथ होगा, ठीक है, ये आपको एक कंफ्यूजन होगा कि माउथ जो है उसकी प्रेजेंस हमारे प्रोबोसिस में है। गेटिंग माय पॉइंट? आपको लग रहा होगा कि ये माउथ में है, सॉरी प्रोबोसिस में है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप प्रोबोसिस वाले एरिया में माउथ नहीं देखोगे, आप जो माउथ है वो देखोगे कॉलर एरिया में, ठीक है। यहाँ पर प्रोबोसिस में आप कोई भी माउथ नहीं देखोगे। ये आपका जो ट्रंक है इसमें आप अनदर जितने भी एलिमेंट्री कैनाल के जितने भी अनदर पार्ट है, लाइक यहाँ से अगर माउथ स्टार्ट हो रहा है तो पहले वो जाएगा बक्कल कैविटी, देन आप देखोगे फैरिंग्स, देन आप देखोगे ईसोफेगस, देन आप देखोगे इंटेस्टाइन एंड देन आप एनस से जितने भी अनडाइजेस्टेड फूड है बाहर निकालते हुए देखोगे आप balanoglossus के द्वारा।
ठीक है, like if it talk again, तो अगर हम आपसे बोलें कि इनके अंदर बॉडी में कोई भी, आ, लाइक फूड पार्टिकल गया, ठीक है, लाइक मान लीजिए कि इनके अंदर कोई भी फूड पार्टिकल हम यहाँ पे बना रहे हैं, ये फूड पार्टिकल अब ये पानी में रह रहे हैं, ठीक है, ये पानी में रह रहे हैं, पानी जो है वो आता है इनकी बॉडी में, एंटीरियर जो इनका पार्ट होता है ना, जो एंटीरियर पार्ट होता है वो हमेशा खुला रहता है, हमेशा खुला रहेगा। एंटीरियर पार्ट कौन सा पार्ट, जो इनका माउथ वाला पार्ट है, ये हमेशा ही खुला रहेगा। अब यहाँ से जो ये फूड पार्टिकल हमने बनाया है ब्राउन कलर का, दिस इज द वाटर। अब यहाँ से जो फूड पार्टिकल हमने बनाया है वो क्या करेगा, वो एंटर करेगा इनकी बॉडी में। एंटर होते ही होता क्या है कि ये माउथ के द्वारा एंटर करते हैं, ठीक। माउथ कहाँ है इनका, यहाँ पर कॉलर में। तो ये खाना कहाँ जाएगा, ये खाना जाएगा यहाँ से यहाँ, ठीक है, कॉलर में गया। कॉलर के बाद ये खाना आप देखोगे कहाँ जाते हुए, बक्कल कैविटी में, ठीक है, ये खाना आ गया आपके बक्कल कैविटी में। बक्कल कैविटी के पास म्यूकस ग्लैंड होते हैं, गॉबलेट सेल होती है, और यहाँ पर काफ़ी सारे म्यूकस जो हैं वो सिक्रीट होते हैं। फिर ये खाना आगे की तरफ बढ़ेगा और जाएगा कहाँ पर, आपके फैरिंग्स में, ठीक है, आपके नहीं balanoglossus के। फिर balanoglossus के फैरिंग्स से ये खाना जाएगा एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर जो कि है हमारा ईसोफेगस, उसमें। फिर इस ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर से जो इंटेस्टाइन है वहाँ ये जाएगा, एंड फिर ये बाहर एनस के थ्रू जो भी अनडाइजेस्टेड फूड होगा वो निकाल देगा। इसने इंटेस्टाइन में क्या कर लिया, फूड को एब्जॉर्ब भी कर लिया और डाइजेशन इस तरीके से धीरे धीरे चलता रहा। इंटेस्टाइन में जो न्यूट्रिएंट इनके लिए ज़रूरी है उसको इन्होंने क्या कर लिया, अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लिया, और जितना अनडाइजेस्टेड फूड था उसको क्या कर दिया, एनस के द्वारा बाहर फेंक दिया। Tell me one example, like अगर हम बात करें तो पानी जो है, पानी आपने कई बार समुद्री एरिया में देखा होगा कि पानी के नीचे बालू होता है, ठीक है। तो जहाँ का-, पानी कम है और बालू वाला एरिया है वहाँ पर ये बरो बना करके रहेंगे। तो क्या इस पानी में जो फूड इनको चाहिए उसके साथ साथ अनदर जो अनवांटेड फूड पार्टिकल्स हैं जैसे कि सैंड, क्या वो इनकी बॉडी में अंदर नहीं जा रहे होंगे? जा रहे होंगे ना। लेट्स टेक एन एग्जाम्पल यहाँ कि ये तो इनका फूड पार्टिकल था जो इन्हें चाहिए था, ब्राउन वाला जो फेवरेट है। उसके अलावा मान लो कि ये सैंड पार्टिकल्स है, ये सैंड पार्टिकल्स हैं जो कि इस फूड के साथ क्या हो रहा है, एंटर हो रहा है माउथ में। तो जो माउथ है वहाँ पर जाते ही ये क्या करेंगे ना कि जो इनका फेवरेट फूड है, ब्राउन वाला फूड जो यहाँ पे बनाया है हमने, वो तो ये रख लेंगे, वो तो ये अंदर प्रोसीड कर देंगे अपने न्यूट्रिएंट लेने के लिए, लेकिन ये जो सैंड वाला पार्टिकल है इसको ये क्या करेंगे, बाहर फेंक देंगे। क्या कर देंगे, ये बाहर फेंक देंगे। और इस स्पेशल, स्पेशलाइज जो इनका फंक्शन होता है इसे हम बोलते हैं फिल्टर फीडिंग।
ठीक है, मतलब ये कि जो इन्हें खाना है केवल यही ये बॉडी में क्या करेंगे, अंदर एंट्री कराएंगे उसकी, वरना जितने भी सैंड हो गए, जितने भी स्लिट हो गए, वो क्या करेंगे, वो बाहर फेंक देंगे। ठीक है, तो इनके पास एक स्पेशलाइज फंक्शन होता है जो कि है भाई इनका फिल्टर फीडिंग का मैकेनिज्म। ट्यूबिकुलस जितने भी ऑर्गेनिज्म, जितने भी एनिमल ट्यूबिकुलस होते हैं, they all are like filter feeding, they also filter feeding mechanism, जहाँ पर वो अपना मन पसंदीदा खाना खा लेते हैं, लेकिन जो उनकी बॉडी के लिए अनवांटेड जितने भी फूड पार्टिकल्स हैं लाइक सैंड हो गया, स्लिट हो गया, वो क्या करेंगे, उसको बाहर फेंक देंगे। ठीक है, तो this is all about your digestion. Let's talk about digestion in theory. देखिए अगर हम बात करें तो इनका जो माउथ होता है, हमने बताया कि ये माउथ से स्टार्ट होता है एंड एनस तक जाता है। माउथ से हम देखते हैं कि इजेशन होता है फूड पार्टिकल का, और एनस से हम देखते हैं कि ईजेशन होता है, मतलब यहाँ से खाना अंदर आता है, यहाँ से अनडाइजेस्टेड फूड जो है वो बाहर निकल जाता है। अगर हम आगे और बात करें तो जो हमारा माउथ होता है balanoglossus का, वो वाइड होता है, मतलब चौड़ा होगा, सर्कुलर होगा, गोलाकार होगा और उसकी ओपनिंग होगी। भाई ऑब्वियसली माउथ जो है एक ओपन पोर है। ठीक है, बकल कैविटी जो होती है उसमें वो कॉलर रीजन में पाया जाता है, containing glandular goblet cell, goblet cell यहाँ पर पाए जाते हैं। फिर यहाँ पे फैरिंग्स जो होता है वो ब्रैंकियल रीजन में होता है ट्रंक के, और ईसोफेगस होता है। फिर इंटेस्टाइन जो होते हैं वो ट्रंक रीजन में आपको दिखाई देते हैं, एंड एनस जो है वो पूरा जो ट्रंक का जो टिप है, मतलब कि this one, this is proboscis, this is collar and this is your trunk. तो ट्रंक की जो टिप है, this this tip is what, anus, जो कि बहुत सारे स्प्रिंचर मसल से क्या, स्प्रिंचर मसल से क्या होती हैं, सराउंडेड होती हैं, जो कि हेल्प करती हैं अनडाइजेस्टेड फूड को बाहर निकालने में। मसल इज़ वेरी हेल्पफुल, तो वो बाहर निकालने में हेल्प कर देती हैं। सिंस balanoglossus जो है वो एक ट्यूबिकुलस एनिमल है, that's why ये फिल्टर फीडिंग का मैकेनिज्म शो करता है। इसमें फिल्टर फीडिंग मैकेनिज्म आप देखते हो, जैसे ही वाटर एंटर करता है इनकी बॉडी में एंटीरियर ओपनिंग से, ये जो कॉलर रीजन, जो कॉलर में माउथ, कॉलर रीजन में माउथ है वो ओपन होता है और जो भी फूड पार्टिकल होता है उस वाटर के साथ उसको अंदर ले लेता है। और जितने भी अनवांटेड जैसे कि सैंड एंड स्लिट वगैरह हो गए, इनको क्या कर देता है, वो फिल्टर कर देता है और बाहर क्या कर देता है, फेंक देता है। बट अगर हम पूरा डाइजेशन पढ़ने के बाद एक लाइन आपको बोलें तो यही कंक्लूजन है कि इनका ओवरऑल डाइजेशन जो एग्जैक्ट प्रोसेस है वो हमें अभी तक नहीं पता है कि balanoglossus की एग्जैक्ट डाइजेशन की प्रोसेस क्या है। इफ़ यू नोटिस्ड, जो अभी हम बता रहे थे, हमने एलिमेंट्री कैनाल में कहीं भी स्टमक का नाम नहीं लिया, and this is the most important organ, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे डाइजेशन के लिए, लेकिन हमने कहीं भी क्या balanoglossus के केस में स्टमक का नाम लिया नहीं लिया। That's why we consider it कि हमें पूरा डाइजेशन का भैया इनका नहीं पता है कि कैसे इनमें डाइजेशन होता है। हाँ, जो हम बता सकते थे वो हमने बताया। जो अनडाइजेस्टेड फूड है जैसे कि सैंड एंड स्लिट वगैरह, ये भी एनस के द्वारा क्या हो जाते हैं, बाहर पास कर दिए जाते हैं एज अ कास्टिंग। ठीक है, समझ गए। अच्छा, उसके बाद रेस्पिरेशन की बात करें तो सेम हम उसी फिगर पे चलेंगे। देखिए रेस्पिरेशन में क्या होता है ना कि जो वाटर इनके खाने के लिए आ रहा होता है, ठीक है, लाइक जो वाटर इनमें खाने के लिए आ रहा है कि डाइजेशन करने के टाइम पे, वही वाटर सेम यूज़ होता है रेस्पिरेशन के लिए। कैसे समझिए, रेस्पिरेशन के लिए इनके बॉडी में फैरिंजियल गिल स्लिट वगैरह होते हैं, that is responsible for the respiration. Same चीज़ हम कैसे आपको पढ़ाना चाह रहे हैं एक बार समझिएगा। Like if we take water again, तो इन्होंने वाटर के द्वारा अपना जो खाना है चलिए वो तो ले लिया, ठीक है, क्या कर दिया, उस खाने को ले लिया, ठीक। अब जो इनके पास गिल स्लिट है, जो इनमें फैरिंजियल गिल स्लिट है, मान लीजिए ट्रंक रीजन में ही फैरिंजियल गिल स्लिट वगैरह है, तो जो फैरिंजियल गिल स्लिट हैं वो क्या करेंगी, इस वाटर में जितने भी डिजॉल्व ऑक्सीजन है, जब ये डिजॉल्व ये वाटर इनकी बॉडी के अंदर जा रहा है तो उसके साथ साथ इनकी बॉडी में ये ऑक्सीजन भी जा रहा है। तो जो डिजॉल्व ऑक्सीजन है उसको लेने का काम कौन कर रहा है इनकी बॉडी में, उसको लेने का काम कर रही है जो गिल स्लिट होती हैं वो। लाइक लेट्स टेक वाइट, ये जो इनकी गिल स्लिट हैं इन्होंने क्या किया, वाटर को ले लिया, ठीक है। मान लीजिए ये हम ऐसे बना दे रहे हैं, तो ये जो डिजॉल्व ऑक्सीजन है वो क्या होगा, गिल स्लिट के द्वारा इनकी बॉडी में एब्जॉर्ब कर लिया जाएगा, ठीक। ये जो था ये ऑक्सीजन जो है डिजॉल्व, उसको गिल स्लिट के द्वारा क्या कर दिया गया, अंदर ले लिया गया, ठीक है। पहले जो वाटर है वो माउथ में जाएगा, फिर फैरिंग्स में जाएगा, फिर आप गिल स्लिट देखोगे वहाँ पे गिल पोर के अंदर वो चला जाएगा, ठीक है। फिर वहाँ से डिजॉल्व ऑक्सीजन जो वाटर से है उसको गिल स्लिट एब्जॉर्ब करेगा एंड वो किसे देगा, ब्लड को। There are numerous like numerous यहाँ पर आपको ब्लड की कैपिलरीज दिखाई देती हैं जो कि गिल स्लिट को कहीं हर तरफ से मतलब घेरी होती हैं। जो ऑक्सीजन डिजॉल्व किया है हमारे गिल स्लिट ने, वो ऑक्सीजन क्या होता है ना कि गिल स्लिट क्या करती हैं, इन ब्लड को दे देती हैं। जितनी भी ब्लड की कैपिलरीज होती हैं उनको ये क्या कर देती हैं, दे देती हैं ये ऑक्सीजन, ठीक है। ऑक्सीजन इनकी बॉडी में आ गया जो कि रिक्वायरमेंट थी, यही तो रेस्पिरेशन होता है। और बदले में जो उस ब्लड में डीऑक्सीजनेटेड ब्लड मतलब कि कार्बन डाइऑक्साइड वाला ब्लड है, वो कार्बन डाइऑक्साइड इसी पानी में क्या कर देती हैं, वो बाहर छोड़ देती हैं। और सेम ये पानी जब बाहर निकलता है थ्रू द एनस, जो भी अनडाइजेस्टेड फूड के साथ बाहर निकल रहा है पानी, वो इसी पानी के साथ जो हमारा सी ओ टू है वो भी बाहर निकल जाता है। तो with the help of same जो वाटर इनके डाइजेशन के लिए आ रहा है, ठीक है, सेम वाटर जो वाटर मान लीजिए जो सेम वाटर इनके डाइजेशन के लिए आ रहा है वही सेम वाटर इनके रेस्पिरेशन के लिए भी यूज़ आता है। डाइजेशन में क्या होता है कि जितने भी फूड पार्टिकल्स होते हैं वो इनके द्वारा लिए जाते हैं वाटर के द्वारा, और जो रेस्पिरेशन होता है रेस्पिरेशन के द्वारा इसमें जितना भी वाटर में डिजॉल्व ऑक्सीजन है उसको कैरी किया जाता है। गिल स्लिट जो होती हैं वो ऑक्सीजन को लेती हैं और ब्लड तक पहुंचा देती हैं, ब्लड की कैपिलरीज में छोड़ देती हैं। फिर ब्लड जो होता है वो सी ओ टू लेता है और सी ओ टू जो उसमें होते हैं वो क्या कर देते हैं, गिल स्लिट को वापस करके बाहर क्या करवा देती हैं, निकलवा देती हैं इनकी बॉडी से, ठीक है। लाइक द सेम वाटर जो कि गस हो रहा था इनकी बॉडी में, लाइक जो आ रहा था इनकी बॉडी में गिल पोर से टू प्रोवाइड नेसेसरी ऑक्सीजन, ठीक है। तो जो सेम वाटर था जो कि इनके डाइजेशन के लिए आ रहा था वही सेम वाटर इनके गिल पोर से एंटर करेगा और इनको ऑक्सीजन दे देगा। सबसे पहले जो पानी होता है वो माउथ में आता है, फिर फैरिंग्स में, और फिर पास कर देता है गिल स्लिट से ब्रैंकियल शैक में, और finally leave the gill pore, okay. उसके बाद द टंग, जो इनकी टंग होती है balanoglossus की, ये भी along with the pharyngeal gill slit जो इनकी टंग होती है वो भी बियर करती है, रिचली वैस्कुलर होती हैं एंड ये गैशियस एक्सचेंज में बहुत ज़्यादा पार्टिसिपेट करती हैं। जो कैपिलरी नेटवर्क होते हैं, किसके नेटवर्क, ब्लड के जितने भी कैपिलरी नेटवर्क्स होते हैं वो वाटर में जो डिजॉल्व ऑक्सीजन है उसको ले लेते हैं एंड रिटर्न में कार्बन डाइऑक्साइड वापस कर देते हैं। And that's all about the respiration, जहाँ पर आप क्या करते हो, सी ओ टू को बाहर एंड ओ टू को अंदर, ठीक है। तो it is all about the respiration. Now if we talk about the blood vascular system, so blood vascular system balanoglossus का ओपन होता है, मतलब कि लैक्यूनार टाइप का होता है। ये कलरलेस फ्लूइड, ब्लड जो होता है वो कलरलेस फ्लूइड से बना होता है क्योंकि यहाँ पर वाइट कॉर्पसल्स पाए जाते हैं। एंड you know कि वाइट कलर का कॉर्पसल भाई वाइट ही कलर का होगा, जिसको कि हम लोग कलरलेस मानेंगे। इसमें कोई भी हीमोग्लोबिन वगैरह नहीं पाया जाता है, तो इनका जो ब्लड होता है वो कलरलेस होता है। balanoglossus के पास एक small elongated non contractile sinus होता है जो कि उनके प्रोबोसिस रीजन में पाया जाता है। हमने आपको पढ़ाया था कि साइनसेस जो हार्ट के वेसिकल होते हैं और सेंट्रल साइनसेस होती हैं वो सब आपके प्रोबोसिस रीजन में देखे जाते हैं। ये जो सेंट्रल साइनसेस होती हैं यही रिसीव करती हैं पूरी की पूरी ब्लड जो पोस्टीरियर रीजन से, मतलब कि इनके ये वाला region, let me draw it, देखो ये इनका पोस्टीरियर एंड होगा ना, this one is your proboscis, this one is your trunk and this one is your posterior abdominal. तो यहाँ से, ठीक है, यहाँ से पोस्टीरियर रीजन से जितने भी आपके वेसल्स गए हुए हैं, ब्लड वेसल्स वगैरह, वो सब आकर के यहीं सेंट्रल साइनसेस पे मिल जाती हैं, ठीक है, सेंट्रल साइनसेस पे मिल जाती हैं और यहीं से पूरा का पूरा कंट्रोल होता है ब्लड का, ठीक है। जो ब्लड फ्लो हो रहा है वो पूरी की पूरी तरह यहीं से प्रोबोसिस वाले रीजन से कंट्रोल होता है, क्योंकि प्रोबोसिस के ही पास सेंट्रल साइनसेस भी होते हैं एंड साइनसेस भी होते हैं, ठीक है। टेक द स्क्रीनशॉट, एक मिनट, इसको स्क्रीनशॉट कर लो। देखो एक्सक्रीशन की बात करें तो एक्सक्रीशन जो है इनमें एक्सक्रीटरी ऑर्गन पाया जाता है जिसका नाम है ग्लोमेरुलस। हमने आपको पढ़ाया था कि ग्लोमेरुलस यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टर्म है। यहाँ एक्सक्रीटरी सेल जो होती हैं वो कंटेन करती हैं येलो और ब्राउन ग्रेन्यूल्स को, जो कि एक्चुअली में एक्सक्रीटरी सबस्टेंस माना जाता है हमारे balanoglossus का।
ग्लोमेरुलस जो होते हैं ये एक्सक्रीटरी सबस्टेंस को पास करते हैं proboscis, coelom and finally to the exterior through the proboscis pore. होता क्या है कि जो भी एक्सक्रीटरी सबस्टेंसेस होते हैं उसको ग्लोमेरुलस जो होता है वो पहले पहले प्रोबोसिस सिलोम में भेजता है। प्रोबोसिस की जो कैविटी होती है, प्रोबोसिस सिलोम जो होता है वहाँ भेजता है। देन फाइनली वो प्रोबोसिस पोर के द्वारा क्या कर देता है, जितने भी एक्सक्रीटरी सबस्टेंस होते हैं उसको बाहर फेंक देता है ग्लोमेरुलस, ठीक है, ग्लोमेरुलस, ओके। अच्छा, फिर सेंस ऑर्गन की बात करें तो there are two sense organs जो कि हैं आपके बड़े ही सिंपल होते हैं और बने होते हैं। न्यूरोसेंसरी सेल एक है और एक है आपका प्रीओरल सिलियरी। तो न्यूरोसेंसरी सेल आपको नाम से समझ में आ रहा है कि टच और लाइट, ठीक है, न्यूरो मतलब नर्वस सिस्टम और सेंसरी मतलब सेंस करना। तो जितना भी टच एंड लाइट का जो भी इनमें स्टिमुलाई होगा वो न्यूरोसेंसरी सेल्स देंगी। और प्री ओरल सिलियरी जो है वो कीमो रिसेप्टर, मतलब कि जो भी ये पानी वानी में जा रहे हैं, जो भी सैंड वगैरह में जा रहे हैं, उसका क्या नेचर है, उसका क्या टेस्ट है, उसका कैसा, मतलब सब कुछ अपना इन्वायरमेंट जो है वो ये प्री ओरल सिलियरी ऑर्गन से पता लगा लेते हैं। तो सेंस ऑर्गन यहाँ पर दो हैं, neurosensory cell and pre oral cavity. Regeneration की बात करें तो इनके पास गुड पावर ऑफ रीजनरेशन होता है। इनका पोस्टीरियर पार्ट जो होता है ट्रंक का, अगर वो भी कट जाए तो वो दोबारा से रीग्रोन हो जाता है। मतलब ये कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन आप यहाँ पर देख सकते हो, जहाँ पर इनकी बॉडी में से अगर एक कोई पार्ट कट करके निकल जाए तो वो एक अगेन न्यू इंडिविजुअल में ट्रांसफॉर्म हो जाएगा। तो इनके पास पावर ऑफ रीजनरेशन बहुत ज़्यादा है। अगर इनका ट्रंक रीजन कट जाए तो वो दोबारा से एक न्यू balanoglossus में कन्वर्ट हो जाता है। इनका एंटीरियर पार्ट लाइक इनका प्रोबोसिस, इनका कॉलर और ब्रैंकियो जेनाइटल रीजन भी क्या हो सकते हैं, आराम से रिफॉर्म हो सकते हैं। Like if you take any part of the Balanoglossus, it will regrown in a new individual. ठीक है, समझ गया। कोई भी पार्ट उठा लो, प्रोबोसिस उठा लो, ट्रंक उठा लो, ब्रैंकियोजेनाइटल वाला पार्ट उठा लो, इनका कॉलर उठा लो, कुछ भी उठा लो और उसको एक न्यू balanoglossus में आप देखोगे कुछ टाइम बाद वो रीग्रोन कर जाएंगे। तो इसका मतलब ये कि इनके पास जो पावर ऑफ रीजनरेशन है वो बहुत ही ज़्यादा है। ओके, रिप्रोडक्शन की बात करें तो इनमें सेक्सेस जो होते हैं वो सेपरेट होते हैं, मतलब कि male Balanoglossus and female Balanoglossus जो हैं वो अलग-अलग होंगी। मेल एंड फीमेल balanoglossus होते हैं, ये आप इनको आइडेंटिफाई नहीं कर सकते हो एक्सेप्ट जो इनका गोनैड का कलर होता है, जो इनके जेनाइटल गोनैड मतलब, अ, ऑर्गन्स होते हैं उनके कलर के बजाय आप कोई भी इनमें अलग से लाइक होता है ना मॉर्फिज्म, सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म आप नहीं देख सकते हो। जो टेस्ट, टेस्टिस होते हैं वो मेल में प्रेजेंट होते हैं, ओवरी जो होती हैं वो फीमेल में, दोनों ही सिमिलर होते हैं, they are sac like body, ठीक है, enclosed in a sac like body, ठीक है। टेस्टिस जो है वो भी सैक लाइक बॉडी है और ओवरी जो है वो भी सैक लाइक बॉडी है, ठीक है। मतलब सैक क्या होता है, जो आप थैला वगैरह देखते हो उस तरीके की जो बॉडी होती है उन्हें हम लोग सैक लाइक स्ट्रक्चर बोलते हैं।
ईच जो गोनैड्स होते हैं उनकी एक नैरो नेक होती है एंड वो गोनोफोर से क्या होते हैं, खुले हुए होते हैं। इसी गोनोफोर से क्या होगा, टेस्टिस जो है वो बाहर निकलेगा। Development जो होगा वो टॉर्निया लार्वा में क्या होगा, रिजल्ट करेगा, मतलब कि इनका Development जो है वो इनडायरेक्ट होता है। एंड Development जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप लोग के पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से। दैट्स वाई हमने Development के लिए आपको हम बता नहीं सकते हैं ना कि हमने कितने बड़े एक्सप्लेनेशन को कितने छोटे से एक्सप्लेनेशन में कन्वर्ट किया है। वो भी हो सकता है कि आपको बड़ा लगे, लेकिन आप कभी बुक वगैरह पे कहीं भी पढ़ लेना ना, तुम्हें इतना बड़ा दिखेगा ना वो एक्सप्लेनेशन, लेकिन हमने बहुत छोटा करके आपको यहाँ पर हम रिप्रेजेंट करने वाले हैं, ठीक है। तो उस कोशिश के लिए अगर चैनल पर न्यू हो गए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक करना। देखो Development में एक्चुअली में हो क्या रहा है, देखो हमने बोला कि मेल एंड फीमेल balanoglossus जो है वो अलग अलग हैं, ठीक है। देखिए अच्छे से समझेंगे। लाइक देखिए अगर हम बताएं तो हमने बताया कि मेल एंड फीमेल जो है वो अलग अलग हैं। ये मेल हो गए balanoglossus एंड ये फीमेल balanoglossus, ठीक है, समझ गए भाई। balanoglossus ये मेल वाले हो गए एंड ये फीमेल वाली। अच्छा, इनके पास टेस्टिस है, ठीक, इनके पास ओवरी है, ठीक है। टेस्टिस से क्या निकलेगा, स्पर्म। ओवरी से क्या निकलेगा, ओवा, मतलब कि एग। यहाँ से हमें स्पर्म, यहाँ से ओवा, ठीक है। उसके बाद जो स्पर्म है और ओवा है, they will gonna what, they will gonna fertilize. Fertilize हो गए, ये हैप्लॉइड, ये भी हैप्लॉइड, ये हो गए आपके टू एंड डाइप्लॉइड। तो ये क्या हो गया, यहाँ पर फर्टिलाइजेशन हो गया। फर्टिलाइजेशन के बाद आप देखोगे जाइगोट का फॉर्मेशन, ठीक है। आप फर्टिलाइजेशन के बाद बना रहे, कंफ्यूज मत होना। यहाँ फर्टिलाइजेशन के बाद होगा जाइगोट, ठीक है, जाइगोट बन गया। अच्छा, जाइगोट जो है उसमें क्या होगा, Development देखोगे तो वो बनेगा टू सेल्ड स्टेज, पहले आएगा ये टू सेल्ड स्टेज में। अच्छा, तो ये मान लीजिए जाइगोट है हमारा, वेट दिस दिस, मान लीजिए कि ये जाइगोट है हमारा, तो अब ये कुछ इस तरीके से आपको दिखाई देगा, ठीक है। टू सेल्ड हो गया, ये एक हो गई, देखिए ये एक सेल हो गई, okay, and this one is your second cell, ये हो गया सेकेंड, ठीक। तो ये हमारा टू सेल्ड स्टेज जो है वो बन गया जाइगोट का, ठीक है। टू सेल्ड स्टेज के बाद आप देखोगे ब्लास्टुला, क्या देख रहे हो आप, ब्लास्टुला। ब्लास्टुला क्या होता है, ग्रुप ऑफ सेल। क्या होता है blastula, group of cell, like this, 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 ठीक है, ये काफ़ी सारे सेल्स में क्या होंगे, बदल जाएंगे। ठीक है, डोंट बी कंफ्यूज हियर। ये क्या होता है ना, ब्लास्टुला क्या होते हैं, ये डिफ्रेंशिएटेड सेल के एक पूरी तरीके से मास होते हैं जो कि अपने डिफ्रेंशिएटेड स्टेज में है। ठीक है, तो एक सिंगल सेल जो था, यहाँ पर देखो जो जाइगोट था जो कि एक सिंगल सेल था, वो क्या हो रहा है, पहले दो सेल में टूट रहा है। ठीक है, ये दो सेल में टूटा, उसके बाद यही क्या है, एक ब्लास्टुला मतलब कि मास ऑफ सेल में क्या हो गया, कन्वर्ट हो गया। ठीक, अब ब्लास्टुला के बाद यहाँ पे आप क्या देखोगे, लार्वल फॉर्मेशन देखोगे। ब्लास्टुला के बाद आप थोड़े बहुत इसमें डिफ्रेंशिएटेड देखोगे, ऑब्वियसली बात है, इनके स्ट्रक्चर वगैरह में आप डिफरेंट देखोगे, किसी किसी चीज़ों की आप लाइक डिफरेंस देखोगे, अभी वो हम आपको पढ़ाएंगे। नॉर्मली समझो कि ब्लास्टुला के बाद आप यहाँ पे लार्वल स्टेज देखने लगोगे जो कि है टॉर्निया लार्वा। ठीक है, क्या बन गया, टॉर्नेरिया लार्वा। यहाँ पे देखोगे यहाँ पे सिलियरी बैंड्स वगैरह जो हैं वो बनने लगते हैं, माउथ वगैरह बनने लगता है, तो वो रिजल्ट करता है टॉर्निया लार्वा में। ठीक है, किस लार्वा में, टॉर्निया लार्वा में। एंड फिर यही लार्वा जो होता है ये आगे चल के क्या बना देता है, balanoglossus. ठीक है, क्या बना देता है, balanoglossus. नाउ देखो, सबसे पहले ये जो आपका टॉर्निया लार्वा है, इसको समझा गया था कि ये इकाइनोडर्मेटा का लार्वा है। इसकी खोज ही इस तरीके से हुई कि I don't recall the scientist name, अभी आगे आपको मेंशन करवा देंगे। तो एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने इकाइनोडर्मेटा का लार्वा इसे बताया और ये बोला कि ये हो सकता है ये जो ये जो लार्वा है ना, ये इकाइनोडर्मेटा का लार्वा है। लेकिन बाद में चल के दूसरे साइंटिस्ट आए और उन्होंने बताया कि ऐसा कोई कुछ बात नहीं है, ये जो लार्वा टॉर्निया लार्वा है ये Hemichordata का लार्वा है। ठीक है, आपको इकाइनोडर्मेटा का लार्वा पता है? इकाइनोडर्मेटा का लार्वा है बाइपिनेरिया। ठीक है, क्या, बाइपिनेरिया। तो सबसे पहले जो हमारा टॉर्निया लार्वा था इसको बताया गया कि ये इकाइनोडर्मेटा का लार्वा है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, ये क्या हो गया, गलत हो गया, इसको क्या कर दिया गया, गलत बोल दिया गया। और फिर बाद में ये बताया गया कि नहीं, जो हमारा टॉर्नेरिया लार्वा है वो एक्चुअली में Hemichordata का लार्वा है। ओके, तो ये एक Development की स्टेजेस हैं। अब हम इनको थ्योरी के द्वारा पढ़ेंगे। देखिए, सब talk about the fertilization first. अगर हम बात करें balanoglossus की, तो male and female, as I mentioned कि मेल एंड फीमेल balanoglossus जो है मेल स्पर्म निकालेगा एंड फीमेल जो है वो ओवा देंगी। ठीक है, स्पर्म एंड ओवा, ये जो स्पर्म एंड ओवा का फर्टिलाइजेशन होगा, ठीक है, निषेचन होगा और ये जाइगोट का फॉर्मेशन करेंगे, ये एक्चुअली में आप छः से सात घंटे में होते हुए देख लेते हो। बहुत ही अच्छे से जाइगोट के एक अच्छे मतलब उच्च स्तर पर इनका Development अच्छे खासे तरीके से आप देखते हो। और ये जो स्पर्म एंड ओवा का क्या हुआ है, फर्टिलाइजेशन हुआ है और ये जाइगोट का फॉर्मेशन किए हैं, ये विद इन आप सिक्स टू सेवन आवर्स क्या करते हो, छः से सात घंटे में आप ये आप ये आराम से फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस देख लेते हो। ठीक है, लाइक थ्योरी में ही आप देख लो।
कि fertilization of egg within six to seven hour after copulation yields a high percentage of a normal development. छः से सात घंटे के भीतर अंडों का निषेचन मतलब कि कॉपुलेशन हो जाता है, सामान्य विकास का उच्च प्रतिशत प्राप्त करता है। ठीक है, हमने देखा कि छः से सात घंटे में ही पूरा जो मेल एंड फीमेल है वो कॉपुलेट करते हैं एंड स्पर्म एंड ओवा जो है वो फर्टिलाइज कर देते हैं। फिर जाइगोट का फॉर्मेशन होगा। अब जाइगोट के बाद आप पढ़ोगे दूसरा stage after the pre larval development, मतलब कि लार्वा के पहले जितने भी डेवलपमेंट हो रहे हैं, लाइक जाइगोट में टू सेल, फोर सेल, ब्लास्टुला, ये सब जितने भी क्लीवेज हो रहे हैं इन सभी को आप क्या बोलोगे, प्री लार्वल डेवलपमेंट। अब जाइगोट का फॉर्मेशन हो गया, फिर जो फर्स्ट क्लीवेज आता है जाइगोट में, ठीक है, जहाँ पर जो जाइगोट होता है वो टू सेल्ड में बटता है, ये जो फर्स्ट क्लीवेज है ये विद इन आपको टू आवर्स देखने को मिल जाएगा। मतलब कि दो घंटे बाद आप देखोगे कि जाइगोट के बनने के दो घंटे बाद आप देखोगे कि इसमें क्या हो जाएगा, आ, टू सेल्ड में ये क्लीव हो जाएंगे, मतलब कि टूट जाएंगे। और ये जो दो सेल में बटेंगे ये इनवेरिएबली, लेकिन ये हमेशा नहीं है, मतलब कि हमेशा आप देखोगे कि ये इक्वल फॉर्म में ही नहीं रहेंगे। लाइक अगर हमने एक जाइगोट बनाया और उसका फिफ्टी फिफ्टी पार्ट किया, ठीक है, मान लीजिए ये वाला पोर्शन फिफ्टी पार्ट हो गया और this portion like wait this portion जो है हमारा ये इनका फिफ्टी पार्ट हो गया। तो ज़रूरी नहीं है कि फिफ्टी फिफ्टी पार्ट में ही, जो फिफ्टी फिफ्टी पार्ट में ही ये टूटें, ये आगे चल के ऐसा ज़रूरी नहीं है कि ये फिफ्टी फिफ्टी पार्ट में ही टूटेंगे। ये हो सकता है कि फोर्टी परसेंट एंड ट्वेंटी परसेंट में भी टूट जाए, मतलब कि इक्वल हो सकता है कि इक्वल सेल में भी डिवाइड हो और हो सकता है कि ये इक्वल सेल में ना भी डिवाइड हो। ठीक है, तो हमने ये पढ़ा कि कॉपुलेशन के बाद फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस जो है वो within six to seven hour हो गई। उसके बाद जब जाइगोट का फॉर्मेशन हुआ तो जाइगोट में जो पहली क्लीव आई, मतलब जो जाइगोट टूटा और दो सेल में बटा, वो विद इन टू आवर हो गया, मतलब कि दो घंटे में आपने देखा। उसके बाद जो ब्लास्टुला होता है वो फर्टिलाइजेशन के छः से पंद्रह घंटे, लाइक अगर हम बात करें तो हमने पढ़ा कि छः से सात घंटे में भाई हमारा छः से सात घंटे में तो जाइगोट का फॉर्मेशन हुआ, दो घंटा आप इधर ले लो तो आप मान के चलो आठ घंटे, और फिर यहाँ पे छः से पंद्रह आवर लिखे हुए हैं, मतलब कि सात घंटे बाद जाइगोट में जो टू सेल के स्टेज आई है उसके सात घंटे बाद आप देखोगे कि ब्लास्टुला का फॉर्मेशन हो जाता है। ब्लास्टुला क्या है? मास ऑफ अनडिफरेंशिएटेड सेल। ठीक है, देखो ये क्या करेंगे, बहुत ज़्यादा मतलब जो सेल अभी डेवलपमेंट स्टेज में है उसका एक मास बन जाएंगे। ठीक है, देखिए उसके बाद within twelve to twenty four hour एक इन्वेजिनेशन, ब्लास्टुला में एक मुड़ा हुआ, ठीक है, ब्लास्टुला में एक इन्वेजिनेशन मतलब कि एक मुड़ाव बनने लगेगा। Like if this one is your blastula, ठीक है, मान लीजिए कि ये ब्लास्टुला बना है तो इसमें क्या होगा, मुड़ाव होने लगेगा, मतलब कि जो ब्लास्टुला होंगे वो मुड़ने लगेंगे।
ये कुछ इस तरीके से मुड़ने लगेंगे, इनमें ऐसा कुछ एक मुड़ाव दिखने लगेगा, ठीक। ये इनके जो वॉल है ये इस तरीके से मुड़ने लगेगी अंदर की तरफ, which deepens to form archenteron. Archenteron is a embryo, ठीक है, तो एक इज एन एम्ब्रियो, तो एक एम्ब्रियो बन जाता है। ब्लास्टुला जो है उसमें इन्वेजिनेशन होता है बारह घंटे के बाद, ठीक है, और वो क्या बन जाता है, एक आर्केंट्रॉन एम्ब्रियो बन जाता है। फिर आर्केंट्रॉन जो होता है वो ओपन होता है आउटसाइड थ्रू अ ब्लास्टोपोर। फिर आर्केंट्रॉन में डेवलपमेंट्स होती हैं और आप देखते हो कि आर्केंट्रॉन में ब्लास्टोपोर बनता है। फिर यही एंटीरियर टिप जो होता है आर्केंट्रॉन का, ये डिफ्रेंशिएट होता है और सिलोमिक वेसिकल बना लेते हैं, जिसको कि हम प्रोटोस्टील बोलते हैं। This is important. फिर ये जो प्रोटोस्टील है इसका एक एंड, जो प्रोटोस्टील है उसका एक एंड अटैच होता है एपिकल थिकनिंग से और अनदर एंड जो होता है वो आउटसाइड से अटैच हो जाता है। घबराओ नहीं, इसका फिगर अभी हम आपको दिखाएंगे, बस मेरी बातें सुन लो अभी, ठीक है। Again revising from the start कि फर्टिलाइजेशन हुआ, जाइगोट का फॉर्मेशन हुआ, जाइगोट टू सेल में टूटा, ब्लास्टुला बना, ब्लास्टुला में इन्वेजिनेशन हुआ, इन्वेजिनेशन के बाद आर्केंट्रॉन बना, आर्केंट्रॉन में प्रोटोस्टील बना, प्रोटोस्टील का एक पार्ट जो है वो एपिकल मतलब कि ऊपर की तरफ चला गया और एक पार्ट जो है वो एंड की तरफ आ गया, ठीक है, एक ऊपर की तरफ गया, एक एंड की तरफ आया, ओके। फिर ये जो प्रोटोस्टील है through an aperture the hydropore toward the dorsal side of the embryo, ठीक है, ये समझ में आ रहा है, अभी फिगर दिखाएंगे तो और अच्छे समझ में आएगा। फिर प्रोटोस्टील जो है, प्रोटोस्टील के फॉर्मेशन के बाद इनर एंड पे क्या होता है, move toward the ventral surface and open to the outside through a mouth. अब प्रोटोस्टील के बाद तुम देखोगे माउथ का फॉर्मेशन, ठीक है, प्रोटोस्टील बन गया, प्रोटोस्टील के बाद तुम देखोगे माउथ का फॉर्मेशन। प्रारंभिक आंत का आंतरिक सिरा उदर सतह की ओर बढ़ता है और मुंह के माध्यम से बाहर की ओर खुल जाता है। मुंह कहाँ से आया? मुंह इसी लार्वल डेवलपमेंट में ही तो बना ना, तो फिर माउथ का फॉर्मेशन हो जाता है। फिर माउथ के बाद आप देखते हो इंटेस्टाइन का फॉर्मेशन एंड फिर आप देखते हो एनस का फॉर्मेशन। बस जितना हम बता रहे हैं उतना सुनते जाओ। लार्वल डेवलपमेंट में तुम देखोगे माउथ का फॉर्मेशन, प्रोटोस्टील बन गया तुम्हारे प्री लार्वल में। अब लार्वल, लार्वल में तुम देखोगे माउथ का फॉर्मेशन, इंटेस्टाइन का फॉर्मेशन, एनस का फॉर्मेशन, ठीक है, और ब्लास्टोपोर तो पहले ही सही था। By the time after day so the embryo, जो एम्ब्रियो आर्केंट्रॉन जो पूरी तरीके से माउथ, प्रोटोस्टील, फिर आपके इंटेस्टाइन, एनस, ब्लास्टोपोर सब कंटेन कर रहा है, ये एम्ब्रियो क्या हो जाता है, यूनिफॉर्मली सीलिएटेड से क्या हो जाता है, मतलब पूरी तरीके से सीलिया से घिर जाता है, जिसको हम सीलिएटेड बोलते हैं। और escape from the fertilization membrane, और फर्टिलाइजेशन की जो मेम्ब्रेन इनकी होती है उससे ये बाहर निकलता है और एक फ्री स्विमिंग लार्वल लाइफ में क्या हो जाता है, कन्वर्ट हो जाता है, जिसे कि हम टॉर्निया लार्वा बोलते हैं। समझ गए? समझे हो? नहीं समझे हो? दोबारा समझाएं? देखो ठीक है, जब तक समझोगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं तुम्हें। देखो हमने बोला कि जाइगोट का फॉर्मेशन हुआ, जाइगोट जो है वो दो सेल में टूटी, ठीक है। अब मेरी बात एकदम ध्यान से सुनना, इसके बाद नहीं रिपीट करेंगे, ठीक। ये जाइगोट का फॉर्मेशन हुआ जिसमें जो जाइगोट है वो टू सेल में टूटा, ठीक है। ये जो टू सेल है ये दोबारा से क्या हुई, इसमें ब्लास्टुला का फॉर्मेशन हुआ, दिस इज द ब्लास्टुला, ठीक है। ब्लास्टुला में इन्वेजिनेशन हुआ, ब्लास्टुला क्या हुआ, थोड़ा सा मुड़ा अंदर की तरफ और ये क्या बन गया, इनका आर्केंट्रॉन एम्ब्रियो बन गया। ये जो इन्वेजिनेशन हुआ इसके बाद आप प्रोटोस्टील का फॉर्मेशन देखोगे और ये जो सब कुछ अभी चल रहा है ये फर्टिलाइजेशन के मेम्ब्रेन के अंदर चल रहा है। लाइक यहाँ पर भी ये भी मेम्ब्रेन बना हुआ है, ये मेम्ब्रेन के अंदर है, ये भी मेम्ब्रेन के अंदर है एंड ये पूरा स्ट्रक्चर भी मेम्ब्रेन के अंदर ही है। फिर यहाँ पर आप बहुत सारे स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन देखते हो, लाइक आप इसके बाद क्या देखोगे, प्रोटोस्टील का फॉर्मेशन, माउथ का फॉर्मेशन, एनस का फॉर्मेशन, इंटेस्टाइन का फॉर्मेशन, ब्लास्टोपोर। फिर आप देखोगे कि ये जो अंदर ये सब कुछ बना है, ठीक है, ब्लास्टोपोर, ये सब कुछ जो अंदर बना हुआ है, कहीं से एनस, कहीं से भाई आपका इंटेस्टाइन, कहीं से माउथ, कहीं से प्रोटोस्टील, कहीं से ब्लास्टोपोर, ये जितना भी कुछ अंदर बना हुआ है, ठीक है, मान लीजिए कि ये जितना भी कुछ ऐसे अंदर बना हुआ है, अब क्या हो जाएगा, ये एक होल जो बॉडी होगी, ये जो एम्ब्रियो होगा, ये एम्ब्रियो बाहर कैसे निकलेगा, जब इनमें आप देखोगे कि ऐसे ये चारों तरफ से इनकी बॉडी में सीलिया आ जाता है और जैसे ही सीलिया आता है वो इस फर्टिलाइजेशन की जो ग्रीन वाली मेम्ब्रेन है ना उसको तोड़ करके ये बाहर निकलते हैं एंड दिस दिस एम्ब्रियो अब ये टॉर्निया लार्वा में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है, किस लार्वा में, टॉर्निया लार्वा में कन्वर्ट हो जाता है। अब टॉर्निया लार्वा जो है उसकी बात करते हैं। टॉर्निया लार्वा जो है वो फर्स्ट डिस्कवर किया गया था जे मुलर के द्वारा। जे मुलर ने बोला था 1850 में कि ये जो लार्वा है ये एक्चुअली में इकाइनोडर्मेट का लार्वा है। आफ्टर 19 ईयर लाइक एटीन, लाइक 1850 में आपने देखा कि जे मुलर ने बताया कि ये इकाइनोडर्म का लार्वा है, लेकिन आफ्टर 16 ईयर आप देखते हो कि मैट शेफ ऑफ ने बताया कि नहीं, ये लार्वा balanoglossus क्लेविजेरस का है जो कि एक Hemichordata है। दैट्स वाई हम बोलते हैं कि इकाइनोडर्मेटा से कॉर्डेटा की ओरिजिन बहुत ही ज़्यादा जुड़ी हुई है। हमने आपको पढ़ाया था Origin of Chordata में जो बेस्ट अभी तक थ्योरी मानी गई है वो इकाइनोडर्मेट की ही थ्योरी मानी गई है because of their close resemblance of echinodermates larva as well as the hemichordates larva. Echinodermate में आप बाइपिनेरिया लार्वा ले लो, हेमिकॉर्डेट में आप टॉर्निया लार्वा ले लो, दोनों की रिजेम्बलेंस कराओ, आपको पक्का पता चल जाएगा कि ये दोनों एक दूसरे के भाई बहन हैं, ठीक है। अच्छा, टॉर्निया लार्वा की अगर हम बात करें, हमने बोला ना bipinnaria larva and Torenia larva, ये दोनों की हमेशा साथ में ही बात होती है जब भी बात होती है, ठीक है। इसके बाद समझिए टॉर्निया लार्वा में आप कुछ स्ट्रक्चर्स देखते हो, like this is the ciliary tract, ठीक है, ये क्या है, ये सिलियरी ट्रैक्ट है जो कि आपको अगेन बाइपिनेरिया लार्वा में भी आपको ये दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। देखो हम आपको पढ़ा भी दे रहे हैं कि क्यों इकाइनोडर्मेटा से इतने मिलते जुलते थे, क्यों जे मुलर ने इसको इकाइनोडर्मेट बताया था। फिर आप देखते हो, अ, माउथ, ठीक है, तो this one is the mouth, ये वाला part, this part is the mouth, okay. और यहाँ पर भी देखो this part is the mouth.
ओके ओके देन इसके बाद हमने देखा pharyngeal gill slit, this part, this this this. Pharyngeal gill slit यहाँ पर एब्सेंट है, लेकिन हमारे टॉर्निया लार्वा में क्या है, प्रेजेंट है। हम इसे ब्लैक से बनाते हैं, दिस दिस एंड दिस। ये क्या है, फैरिंजियल गिल स्लिट है, जो कि हमारे, ये माउथ हो गया, ये फैरिंजियल गिल स्लिट हो गया, जो कि हमारे बाइपिनेरिया लार्वा में आपको कहीं नहीं दिखाई देगा। उसके बाद अगर हम बात करें प्रोटोस्टील की, प्रोटोसील भी जिसको बोलते हैं, दिस इज द प्रोटोसील, ठीक है, this part is the protocoel. Okay, उसके बाद आप दो सिलोम यहाँ पर देखते हो फॉर्मेशन, एक सिल, आ, तीन सिलोम है, ठीक है, तीन सिलोम है, एक सिलोम यहाँ पर प्रोटोस्टील का है, this is your coelom two, this part, and this part is the coelom three. उसके बाद आप देख रहे हो यहाँ पे सिलिएटेड रिंग जिसका फॉर्मेशन हुआ था, और इसी के बाद जो है जो एम्ब्रियो था वो बाहर निकल करके टॉर्निया लार्वा बन गया था। एंड अगेन यहाँ पर देखो, यहाँ पर ये एनस भी प्रेजेंट है। ओके, ये देखिए यहाँ पर एनस भी प्रेजेंट है, ठीक, तो यहाँ पर भी देखो एनस प्रेजेंट है। तो इसके वजह से जो हमारे जे मुलर थे उन्होंने इकाइनोडर्मेटा का लार्वा इसको बताया, लेकिन बाद में मैश, मैशॉफ ने बताया कि नहीं, जो टॉर्निया लार्वा है ये हमारे हेमिकॉर्डेट का लार्वा है। अब ये जो लार्वा होता है ये यूजुअली ओवल शेप का होता है, एक्स के एक्सेसिव ट्रांसपेरेंट होता है, मतलब कि पारदर्शी होता है, आप इसके इर्द गिर्द बाहर मतलब अंदर देख सकते हो। तो ये ओवल होते हैं शेप में, एक्सक्लूसिवली ट्रांसपेरेंट होते हैं। सीलिया इनके जो होते हैं बैंड्स में पाए जाते हैं बॉडी सरफेस पे, और जो सीलिया होता है ये लॉन्ग होता है, पावरफुल होता है और लोकोमोटरी ऑर्गन की तरह यूज़ होता है। सीलियरी वेव जो होते हैं वो पास करते हैं telicotrich, cause the larva to rotate constantly in swimming. तो स्विम करने में भी सीलियरी जो है वो हेल्प करते हैं सीलिया। जो प्रोटोसील होता है, प्रोबोसिस का सिलोम, प्रोबोसिस के सिलोम को हम लोग प्रोटोसील बोल रहे हैं, is present in the form of a thin wall sac, मतलब कि एक बैग की तरह वो होंगे, थैले की थैलेनुमा स्ट्रक्चर दिखाएंगे, और एक्सटीरियर रीजन हाइड्रोपोर के द्वारा ये खुले होंगे। यही प्रोबोसिस पोर जिसकी बात हम ग्लोमेरुलस के द्वारा टाइम पे कर रहे थे। To the right of the hydrophore, hydrophore के बगल में, मतलब प्रोबोसिस पोर के बगल में आप पल्सेटिंग हार्ट वेसिकल देखोगे, डेवलप हो जाएगा, जो कि बाद में टॉर्निया लार्वा में, लाइक देखो हमने बताया था ना प्रोबोसिस वाले में आपके सेंट्रल साइनसेस मतलब हार्ट हो गई और डिफरेंट साइनसेस हो गई। तो इस आप लार्वल स्टेज में भी देख रहे हो, टॉर्निया के लार्वल स्टेज में, कि यहाँ पर हार्ट वेसिकल देखो, आप कहाँ देख रहे हो, प्रोबोसिस के ही, हाइड्रोपोर कहाँ है, प्रोबोसिस पोर कहाँ है, प्रोबोसिस में, और उसके बगल में ही हार्ट है। तो ये चीज़ यहीं से डेवलपमेंट हुई है, ठीक है, इसकी बात हमने कर ली है। फिर इसी टॉर्न, टॉर्निया लार्वा में मेटामॉर्फिज्म होता है, ठीक है, काया पलट हो जाती है, बिल्कुल काया पलट दी भाई इसने तो, ठीक है, जज्बात बदल दिया। अब देखो जो हमारे टॉर्निया लार्वा हैं ये स्विम करते हैं फ्रीली और लीड करते हैं प्लैंकटॉनिक लाइफ पे। भाई इसको डेवलपमेंट करनी है, इसको बड़ा होना है तो इसको खाना पड़ेगा, और प्लैंकटॉनिक जो लाइफ होती है, जो भी समुद्र में चीज़ें जो भी हैं उससे ये क्या कर देते हैं, बड़े हो जाते हैं। और आफ्टर स्विमिंग, कुछ दिन स्विम तैरने के बाद ये क्या करते हैं, एक बॉटम पे जा कर के सिंक हो जाते हैं, बैठ जाते हैं और मेटामॉर्फोसिस करते हैं और एडल्ट में क्या हो जाते हैं, बदल जाते हैं और एडल्ट जो इनका बनता है वो इनका हो जाता है balanoglossus. This is your structure जो कि आपको बहुत ही ज़्यादा क्या करेगा ना, कंफ्यूज करेगा। दैट्स वाई आप स्क्रीनशॉट ले लो, आराम से बैठ करके इसको समझना, क्योंकि हम अभी आपको ये चीज़ें नहीं बताने वाले हैं। ये बहुत ज़्यादा कंफ्यूज करेगा। हमने जो आपको बताया है वो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है आपके लिए। अगर आपको इन दोनों की स्क्रीनशॉट लेनी है आप लो और बैठ के अच्छे से ऑब्जर्व करो। अबाउट योर balanoglossus Unit 1 खत्म हो गया। That's all about the videos. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप दिल खोल करके हंसिए, शेयर करिए वीडियो को बहुत ज़्यादा, चैनल को सब्सक्राइब करवाइए, अपने भी करिए सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए, शेयर करते रहिए। Bye bye, take care, be happy, bye bye.